नमस्कार, मेरा नाम है दिव्यांशी और आप देख रहे हैं The Lallantop की पड़ताल। भारत में बीते दो दिनों में ट्विटर पर दो ट्रेंड जमकर चले। पहला बाइकॉट Qatar Airways, जिसमें स्पेलिंग बॉयकॉट की थी B Y C O double T, और दूसरा BycottQatarAirways. पहले दिन चला बाइकॉट Qatar Airways, जब लोगों ने याद दिलाया कि बॉयकॉट की स्पेलिंग गलत है तो इसके बाद सही स्पेलिंग वाला बॉयकॉट Qatar Airways ट्रेंड हुआ। अब Qatar Airways से जोड़कर कुछ Tweets के स्क्रीनशॉट वायरल हैं। Social media users इन Tweets को बॉयकॉट Qatar Airways हैशटैग पर Qatar Airways का जवाब बताकर शेयर कर रहे हैं। पहले ट्वीट के स्क्रीनशॉट में अंग्रेजी में लिखा है, जिसका हिंदी अनुवाद है, पहले बॉयकॉट का सही उच्चारण करना सीखो। दूसरे ट्वीट के स्क्रीनशॉट में लिखी भाषा हिंदी है, लेकिन उच्चारण का पूरा ख्याल रखा गया। बॉयकॉट लिखना तुमको आती नहीं और हमारा बॉयकॉट करती। तीसरा स्क्रीनशॉट एक रिएक्शन ट्वीट है, जिसमें बाइकॉट Qatar Airways गलत स्पेलिंग वाला, उस पर Qatar Airways के ट्वीट के हवाले से हे हे लिखा दिखाया गया है। इन तीन के अलावा और भी कई स्क्रीनशॉट्स Qatar Airways के दावे के साथ वायरल हो रहे हैं। The Lallantop ने जब वायरल स्क्रीनशॉट्स की पड़ताल की तो ये सारे स्क्रीनशॉट्स फर्जी निकले। वायरल Tweets का सच जानने के लिए हमने सबसे पहले Qatar Airways के आधिकारिक ट्विटर अकाउंट को खंगाला। सर्च के दौरान हमें Qatar Airways के अकाउंट से एक भी ट्वीट ऐसा नहीं मिला जो वायरल ट्वीट से मेल खाता हो। आगे हमने Tweets एंड रिप्लाई सेक्शन में वायरल ट्वीट को खोजा तो हमें कुछ नहीं मिला। इसके बाद हमने आर्काइव करने वाली वेबसाइट वे बैक मशीन और आर्काइव टुडे पर Qatar Airways के अकाउंट को सर्च किया। हमें इन दोनों वेबसाइट्स पर एक भी ऐसा आर्काइव ट्वीट नहीं मिला जो वायरल ट्वीट से मिलता जुलता हो। वायरल हो रहे Tweets में कुछ बेसिक मिस्टेक्स भी हैं, जैसे ट्वीट में प्रोफाइल पिक्चर और टेक्स्ट का अलाइनमेंट वैसा नहीं है जैसा एक नॉर्मल ट्वीट में है। इसके अलावा असली ट्वीट और वायरल ट्वीट की टेक्स्ट में फॉन्ट का अंतर भी साफ तौर पर देखा जा सकता है। ये साफ है, वायरल Tweets का Qatar Airways से लेना देना नहीं है। जानते हैं क्या है बॉयकॉट Qatar Airways की कहानी। दरअसल बीते दिनों बीजेपी प्रवक्ता रही नुपुर शर्मा ने एक न्यूज चैनल पर पैगंबर मोहम्मद के लिए कथित रूप से अभद्र टिप्पणी की थी। मामला सामने आने के बाद अरब और मुस्लिम बहुल देशों ने कड़ी नाराजगी जताई। इन्हीं देशों में कतर भी शामिल है। कतर ने भारत सरकार से माफी की मांग की और भारत में एक वर्ग ट्विटर पर Qatar Airways के बॉयकॉट की मांग करने लगा। इसके बाद बॉयकॉट ट्रेंड पर Social media users ने मिलीजुली प्रतिक्रियाएं दी। फिलहाल बीजेपी ने नुपुर शर्मा को पार्टी और प्रवक्ता पद से सस्पेंड कर दिया है। इसके अलावा बीजेपी के एक और नेता नवीन कुमार जिंदल को पैगंबर मोहम्मद पर विवादित ट्वीट के चलते पार्टी से निकाल दिया गया है। फाइनल नतीजा आपको बता देते हैं। हमारी पड़ताल में Qatar Airways का बताकर जो Tweets के स्क्रीनशॉट शेयर हो रहे हैं वो फेक निकले। असल में Qatar Airways के ट्विटर अकाउंट से ऐसे ट्वीट कभी नहीं किए गए। पड़ताल के दौरान हमें Qatar Airways का एक बॉयकॉट वाले ट्वीट का रिप्लाई करते हुए ट्वीट भी मिला। इस ट्वीट में मदद की बात कही गई है और इसकी भाषा वायरल ट्वीट से बिल्कुल अलग है। आपके लिए पड़ताल की हमारे साथी अंशुल ने। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।